सो हे गाइस एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है मेरे YouTube channel art Rajdeep पे। सो गाइस आज जो है हम लोग Loomis method का यूज़ करके जो है आउटलाइन बनाने वाले हैं माँ दुर्गा का। सो गाइस वीडियो को पूरा देखना, कहीं से भी स्किप मत करना, वरना आप लोगों की मेमोरी भी स्किप हो जाएगी। सो गाइस Loomis method में जो सबसे जिस पर आप लोगों को फोकस करना है वो है परफेक्ट सर्कल होना चाहिए, वरना सारा का सारा खेल बिगड़ जाएगा। सो गाइस ये जो अभी मैं कर रहा हूँ ये वाला लाइन, सो गाइस ये मैं कर रहा हूँ आईब्रोज बनाने के लिए माँ दुर्गा की। और इधर जो है आप लोग जैसा कि सर्कल देख रहे हो मैं बना रहा हूँ। सो गाइस ये वाला सर्कल मैं बना रहा हूँ, यहाँ जो है डार्क पोर्शंस है, सो इस वजह से, और इसी में मैं मुकुट बनाऊंगा। सो गाइस वीडियो को पूरा देखना जैसा कि मैंने कहा था, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो गाइस प्लीज़ like करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सो गाइस मैंने स्पीड काफ़ी कम रखी है, आप लोग बेसिकली जो है बना सकते हो, और अगर आपको इससे भी कम स्पीड में चाहिए तो आप लोग मुझे बोल सकते हो, मैं डाल दूंगा। सो गाइस अगर आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम लगे तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो, मैं ज़रूर बताऊंगा। सो गाइस अब जो है मैं नोज़ बना रहा हूँ, और जैसा कि आप लोग देख सकते हो नीचे में मैंने एक टिक लगाया हुआ है जहाँ मैं बनाऊंगा माँ दुर्गा का लिप्स। सो अब उसे भी बना देते हैं। सो गाइस अभी जो आप लोग ज़्यादा प्रेशर से अप्लाई मत करना, वरना पूरा जो है आउटलाइन बिगड़ जाएगा। सो अभी आप लोग धीरे धीरे बनाना, जैसा कि मैं बना रहा हूँ, और जब लास्ट में आप लोगों को आउटलाइन बिल्कुल परफेक्ट लगे तब आप लोग जो है इरेज कर देना Loomis method को, और उसके बाद प्रेशर से कर सकते हो। सो I hope guys आप लोगों की वीडियो अच्छा लग रहा होगा। सो गाइज अभी जो है मैं आइज़ बनाने में फोकस कर रहा हूँ। सो गाइज आप एक तरीके से बोल सकते हो कि मैं फ्री हैंड आउटलाइन ही बना रहा हूँ, क्योंकि सो गाइज ग्रीन मेथड का यूज़ करके मैंने काफ़ी ज़्यादा आउटलाइन बना ली थी, इस वजह से मैं बोर हो चुका था। सो मैंने कुछ नया ट्राई करने का कोशिश किया, और जब भी मैं कुछ नया ट्राई करता हूँ तो मुझे काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है। सो गाइज अभी जो है मैंने अच्छे से बना लिया है मुकुट ऊपर का, आप लोग देख सकते हो, और अभी जो है और भी ऊपर बनाना है मुझे। सो अभी उससे पहले मैं लिप्स बना लेता हूँ माँ दुर्गा के। सो गाइज अब जो है माँ दुर्गा का मैं हेड बना रहा हूँ, जैसा कि आप लोग देख सकते हो।
सो गाइस इस वाले ड्राइंग के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ आइवरी शीट और जो मैकेनिकल पेंसिल मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है सेलो का 0.5 mm का मैकेनिकल पेंसिल, जो कि आप लोगों को नॉर्मली ये स्टेशनरी शॉप पे मिल जाएगा। और जो मैं इरेजर यूज़ कर रहा हूँ वो भी आप लोग देख सकते हो, डोम्स का है। सो गाइस फिंगर्स जो है वो मैं फ्री हैंड आउटलाइन ही बना रहा हूँ। So guys so guys I hope आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा होगा। सो गाइस अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक करना मत भूलना। सो गाइस अब जो है मैं नीचे का पोर्शन बना रहा हूँ, वहाँ जो है काफ़ी डार्क था। सो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलता है अपने अगले वीडियो में। सो गाइस तब तक के लिए बाय बाय।